नमस्कार किसान भाइयों, हम इस वीडियो में बात करेंगे धानुका कंपनी का areva insecticide आता है, कीटनाशक आता है, उसके बारे में बात करेंगे। किसमें किस प्रकार का टेक्निकल है, किस प्रकार के फसल में हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और किस प्रकार के फसल में किस तरीके के कीटों को यह जो है नियंत्रित करता है, कितना रेट है, मोड ऑफ एक्शन के बारे में, डोज के बारे में, इन सब के बारे में डिटेल से जानकारी प्राप्त करेंगे। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं टेक्निकल के बारे में, किसमें किस प्रकार के केमिकल का इस्तेमाल किया गया है। किसान भाइयों, इसमें thiamethoxam को इस्तेमाल किया गया है, 25% एस जी फॉर्म में डाला गया है। जब आप इस दवाई के डब्बे को ओपन करेंगे तो देखेंगे कि जो है दानेदार फॉर्म में यह दवाई आपको देखने को मिलेगा। सिस्टमिक एंड कॉन्टैक्ट दो एक्शन के माध्यम से यह दवाई काम करती है, मतलब कीट इसको जब छुएगा तो भी मरेगा और खाएगा तो भी कीट मरेगा। तो सिस्टमिक एंड कॉन्टैक्ट एक्शन के माध्यम से यह thiamethoxam मतलब अरेवा काम करने में सक्षम है किसान भाइयों। कीट की बात करें तो कीट को हम लोग जनरली दो भागों में वर्गीकृत करते हैं, एक को कहते हैं खाने चबाने वाले कीट और एक को कहते हैं रस चूसक कीट मतलब sucking pest, और एक को कहा जाता है chewing pest. Chewing pest और sucking pest दो भागों में वर्गीकृत करते हैं इनके काम करने और नुकसान करने के हिसाब से। तो अगर sucking pest की बात करें, रस चूसक कीट की बात करें किसान भाइयों, तो jassids हो गया, एफिड हो गया, thrips हो गया, whitefly हो गया, गंधी बग हो गया, बीपीएच हो गया, इस तरीके के कीटों को यह नियंत्रित करेगा। और खाने चबाने वाले कीट की बात करें किसान भाइयों तो तना छेदक, फल छेदक, caterpillar, leaf miner, leaf folder, DBM आदि कीटों को यह नियंत्रित करता है। लेकिन सबसे ज़्यादा जो नियंत्रण करेगा किसान भाइयों, यह जो है कि रस चूसक कीट मतलब sucking pest के अंदर जो है इसका ज़्यादा परिणाम हमको देखने को मिलता है। अब बात करते हैं फसल के बारे में, क्रॉप के बारे में कि किस तरीके की फसल में किस प्रकार के कीटों के लिए हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे टमाटर की बात करें तो टमाटर में thrips के लिए कर सकते हैं, सफ़ेद मक्खी मतलब whitefly के लिए किया जा सकता है। thrips, सफ़ेद मक्खी मतलब whitefly दोनों को 100% टमाटर से यह जो है नियंत्रित करता है, टमाटर से हटा देता है। अगर बैगन की बात करें तो बैगन में सफ़ेद मक्खी लगता है, सफ़ेद मक्खी को नियंत्रित करेगा। खीरा की बात करें तो खीरा में thrips लगता है, सफ़ेद मक्खी लगता है, माहू लगता है, jassids लगता है, इन सब कीटों को जो है वहाँ पर नियंत्रण करेगा। खीरा और टमाटर में मैंने इस्तेमाल किया है तो thrips, सफ़ेद मक्खी, एफिड को 100% जो है कि यह कंट्रोल कर लेता है। एफिड माने कि माहू। धान की बात करें किसान भाइयों, धान में जो है कि गंधी बग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, बीपीएच के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, डब्ल्यूबीपीएच आता है उसके लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। वहाँ पर जो है कि इसका रिजल्ट बहुत अच्छा देखने को हमको मिलता है। मिर्च की बात करें तो thrips को नियंत्रण करेगा, माइट्स, रेड माइट्स जो है कि मकड़ी होता है, जो है लाल मकड़ी होती है, उसको बहुत अच्छे से नियंत्रण करेगा। तो इन सब कीटों को बहुत अच्छे से यह नियंत्रण कर लेता है। इसके अलावे किसान भाइयों, अन्य किसी भी प्रकार का फसल हो जिसमें sucking pest लगते हों, खास तौर से sucking pest, तो sucking pest के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। खाने चबाने वाले कीटों को भी नियंत्रित करता है, जैसे कि फल छेदक हो गया, तना छेदक हो गया, जो टमाटर में लगते हैं, इन सब कीटों को भी नियंत्रित करता है। लेकिन प्राथमिक तौर पर आप जो है sucking pest रस चूसक कीट के लिए इस्तेमाल करें।
अगर आप रस चूसक कीट के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, उसके बाद जो है कि आपको देखने को मिल रहा है वहाँ पर जो है कि खाने चबाने वाले भी कीट हैं, तो उसी समय जब इस्तेमाल करेंगे तो उसी समय जो है वो दोनों कीट जो है गायब हो जाएंगे आपके फसल में। लेकिन अगर आपके फसल में sucking pest जो रस चूसक कीट है वो नहीं लगा हुआ है, आपके फसल में खाने चबाने वाले कीट लगा हुए हैं, तब धानुका के अरेवा मतलब thiamethoxam का इस्तेमाल वहाँ पर ना करें, असर जो है कि बहुत जो है अच्छा आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब बात करते हैं किसान भाइयों इसके मोड ऑफ एक्शन के बारे में, क्रियाविधि के बारे में कि किस तरीके से यह काम करता है। पहला सिस्टमिक काम करेगा किसान भाइयों। सिस्टमिक कहने का ये मतलब होता है कि जब इसका इस्तेमाल आप अपने फसल में करोगे, स्प्रे करोगे, तो जो है जाइलम फ्लेम के माध्यम से, तने के माध्यम से, जो पत्ते के माध्यम से पूरे जो है कि पूरे पौधे के पूरे भाग में इसका जो पॉइजन होता है, जो जहर होता है, वह फैल जाता है और वहाँ पर कोई भी कीट जा करके वहाँ पर बैठेगा, खाने चबाने की कोशिश करेगा, रस चूसने की कोशिश करेगा, तो वहाँ जो पॉइजन जो फैल गया है सिस्टमिक क्रिया के माध्यम से, तो वह उसके पेट में चला जाएगा और पेट की क्रिया के माध्यम से, स्टोमच एक्शन के माध्यम से वह जो है कीट मारा जाएगा। कॉन्टैक्ट भी काम करेगा किसान भाइयों। कॉन्टैक्ट कहने का ये मतलब है जब इसका इस्तेमाल आप अपने फसल में करोगे, वहाँ पर किसी भी प्रकार का कीट इसके संपर्क में आएगा, या तो कीट इसके संपर्क में आए या फिर जो है कि दवाई उसके संपर्क में आए, कोई भी आए, तो वहाँ पर कीट की मृत्यु हो जाती है। प्रिवेंटिव इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। प्रिवेंटिव कहने का ये मतलब होता है जब आपके फसल में किसी भी प्रकार का कोई भी कीट पतंगा नहीं लगा हुआ है, लेकिन आपको ये लग रहा है कि आने वाले समय में एक दो दिनों के अंदर में हमारे फसल में कीट पतंगा लग सकता है, तो आपने क्या किया कि इसका पहले इस्तेमाल कर दिया, मतलब आपके फसल में कीट लगने से पहले इस्तेमाल कर दिया और इसकी जो सिस्टमिक क्रिया है वह क्या किया कि पूरे फसल के पूरे भाग में, तने में फैला दिया, पत्ते में, उसके अलावा जो फल है वहाँ भी फैला दिया, इसका जो पॉइजन है सब जगह जब पॉइजन फैल जाता है और वहाँ पर कोई भी कीट पतंगा आएगा, खाने चबाने की कोशिश करेगा, रस चूसने की कोशिश करेगा, तो वहाँ जो पॉइजन है, पॉइजन उसके पेट में चला जाएगा, उसकी मृत्यु हो जाएगी और वहाँ पर आपके फसल में किसी भी प्रकार का कोई भी कीट हो, उसकी जो पॉपुलेशन है, उसकी जो जनसंख्या है वहाँ पर नहीं बढ़ पाएगी और आपका फसल कीट पतंगे से सुरक्षित हो जाता है। तो तीन जो है कि इसकी एक्शन है, सिस्टमिक काम करता है, कॉन्टैक्ट काम करेगा, प्रिवेंटिव उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। डोज की बात करें किसान भाइयों तो प्रति लीटर पानी में 0.8 ग्राम जो है इसका इस्तेमाल करना है, मतलब एक लीटर पानी में 0.8 ग्राम को घोलना है, अच्छे से डाइल्यूट करना है। देखिए ग्रेनुअल्स है लेकिन तुरंत घुल जाता है, जैसे आप पानी में डालेंगे पाँच मिनट के अंदर में ही जो है यह ग्रेनुअल्स घुल जाता है। तो 0.8 ग्राम प्रति लीटर पानी में घोल करके इसका इस्तेमाल करना है किसान भाइयों। प्राइस की बात करें, कीमत की बात करें तो दो सौ पचास रुपये से लेकर के दो सौ अस्सी रुपये के बीच में आपको 100 ग्राम का जो पैकेट होता है मार्केट में आपको आसानी से उपलब्ध हो जाएगा। यदि आपको अपने लोकल मार्केट में जहां पर आपको pesticide मिलते हैं, जहां पर खाद मिलता है, जहां पर बीज मिलता है, वहां पर धानुका कंपनी का अरेवा अगर नहीं मिलता है तो आप क्या करें कि ऑनलाइन, जैसे कि भारत एग्री हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, अमेजॉन हो गया, बिग हाट हो गया, इस तरीके की ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से आप ऑनलाइन ऑर्डर करके इसको मंगा सकते हैं। धन्यवाद किसान भाइयों।